देखिए, English में एक short form है OIC। तो इस वीडियो में OIC का किस संदर्भ में प्रयोग होता है जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, OIC मतलब होता है OIC, ये एक short form है, abbreviation है। ये किस लिए यूज होता है, कहाँ पर यूज होता है? देखिए, ये यूज होता है सोशल मीडिया में, ख़ास तौर से ये सोशल मीडिया में यूज होता है। जो हम लोग फेसबुक है, ट्विटर है, या जो टेक्सटिंग है, मैसेजिंग है, या हम आम बोलचाल में भी इसको करते हैं। जैसे कोई किसी ने कुछ बात आपसे बोला तो फॉर्मल लैंग्वेज में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। OIC मतलब OIC इसका फुल फॉर्म हुआ। एग्जाम्पल देख लीजिए कि समवन सेज, कोई आपसे बोलता है I like your thought, मुझे तुम्हारी बात पसंद आई, अच्छी लगी। तो आप सिंपल सा एक short form बोलेंगे OIC, तो मतलब वह अच्छा यह बात है। तो ये एक तरीका है बात करने का और जवाब देने का, ठीक है। और भी कई तरह से यूज करते हैं, इसका short form का फुल फॉर्म बनाते हैं। जैसे कि ये अगर short form है OIC तो इसका Full form होगा organisation of Islamic cooperation, officer in charge, officer in command military में, officer in the case military में, organisation for international cooperation and it is मतलब वगैरह वगैरह, और भी इसके फुल फॉर्म हो सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आपने OIC एक short form था, आप इसको फुल फॉर्म में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk. इस तरह से वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.